नमmachine दोस्तों मैं दिलबाग सिंग मेंटल हेल्थ काउंसेलर और आज की इस वीडियो में आपका स्वागत करता हूं तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं डिसकस करने वाला हूँ हमारे एक viewer subscriber है YouTube पे वो हमारी videos देखते रहते हैं उनको कोई OCD की समस्या है मानसिक समस्या है उनका एक comment मैं पूरे detail में अच्छे से आप सभी के साथ discuss करने वाला हूँ तो यहाँ पे starting में कुछ basics बाते जो बहुत जरूरी है आपके लिए वो भी आपको बताना चाता हूँ जैसे किसी ने ये comment किया हमारी post को देखकर के हमारी videos को देखकर के उसको अच्छे से समझ करके उनके comment को मैं वीडियो बना रहा हूँ तो आप भी अपना comment कर सकते हैं पूरी detail में अच्छे से लिखकर के comment आप पूरी problem detail में लिख करके अगर आप भेजते हैं मुझे comment लिखते हैं तो मैं उसके उपर वीडियो बनाऊंगा बात नमबर दो उन्हें जो comment लिखा है उसको मैंने इस board पर लिख लिया और अब मैं point to point जो मैं आपको कहना चाहता हूं उनको आपने अपने notebook में diary में लिखना है ये बार-बार मैं बात बोल रहा हूं यहां पर हमारे पास board है क्योंकि हम इसका regular use करते रहते हैं तो आप अपनी notebook diary लगाईए और उसके उपर अपनी problem लिखिए और फिर उसका solution कीजिए आज हम आपको proper तरीके से point 1 इस बात का जवाब देना चाहूंगा पहले हम उनके comment को पूरे को पढ़ लेते हैं फिर answer करेंगे फिर उसको समझेंगे कैसे जीते है सर जी ऐसा क्यों कहा यह मैं आपको बताऊंगा यह OCD जीतने नहीं देती जीवन छोटा सा हो गया है सब कुछ खतम हो गया है सभी प्रयास करके ठक गया है मैं ठक गया हूँ ऐसा उन्हें कहा है comment box में comment भिज़ाय में तो यह उन्हें कहां पर comment किया उन्हें एक post पर comment किया है जहांपर यह लिखा उस post में यह था कि जिन्दगी में समस्या तो हर रोज नहीं है कि हर रोज नहीं समस्या आती है लेकिन जीत जाते हैं वो लोग जिनकी सोच बड़ी है तो यहाँ पर सबसे पहले तो आपको इस बात का मैं जवाब देना चाहता हूँ कि उस कमेंट में यह लिखा कि जीत जाते हैं वो लोग जिनकी सोच बड़ी है तो इस बात का अंसर क्या है आपने का कैसे जीते हैं सर जी आपको जीतना है जिनकी सोच बड़ी है मतलब हमें सोच बड़ी करनी है सोच बड़ी करनी है अब सोच कैसे बड़ी करनी है मतलब फिर हमें सीखना पड़ेगा सोच तभी बढ़ी होगी, हमें सीखना पड़ेगा, चीजों को समझने की कोशिश करनी पड़ेगी हमें एक learner बढ़ना पड़ेगा, हमें चीजों को समझना पड़ेगा experience करना पड़ेगा, experiment करना पड़ेगा जब आप इस तरीके से काम करेंगे, तो आप, आपकी सोच बड़ी होगी, आप जीत जाएंगे नमबर बाद दो, यह OCD जीतने नहीं देती, उस OCD से आप जीत जाएंगे यहाँ पर दूसरा point, उन्होंने का कि सर, जीवन छोटा सा हो गया है, देखो, यह जीवन छोटा आपको इसलिए लग रहा है क्योंकि आप परिशानी में हैं, आपके अंदर एक धैरया नहीं है, patience नहीं है जिसके कारण आपको जीवन छोटा सा लग रहा है, आपको लग रहा है, यह problem जाए नहीं रही क्योंकि अभी तक उसका हल नहीं मिला है, तो हल तक आपको पहुंचना है तो देखो, जीवन छोटा सा है, जीवन छोटा तो उनके लिए भी पढ़ जाता है जो हम सीखना या जिन्दगी में कुछ करने जाते हैं, तो जीवन छोटा पड़ जाता है तो यहाँ पर तो आप negative हैं, आपको लिए जीवन छोटा पड़े गई, लेकिन जीत जाते हैं इस जीवन को वो लोग जिनकी सोच बढ़ी होती है कुछ लोग इस जीवन को पूरे अनन से, खुशी से जी जाते हैं, बहुत कम समय में तीसरा point, इस तरीके से आप अपनी problem को solve करेंगे step by step तीसरा point इस यहाँ पर क्या निकल के आता है, उन्होंने का है सब कुछ खतम हो गया है तो इस बात को आप देखो भी कैसे सब कुछ खतम हो गया, एक problem ही तो आई है life में उस problem की वज़े से सब कुछ खतम कैसे हो गया सब कुछ खतम नहीं हुआ है, कुछ problem है, उसका हमें solution करना है, उसको ठीक करना है, बस इतनी सी बात है सब कुछ खतम कैसे हो गया इस पे आप अपने आपको सवाल करो कि सब कुछ खतम कैसे हो गया आप अभी हो, आप जिन्दा हो तो आप अपनी problem को solve कर सकते हो और जिन्दगी में आगे बढ़ सकते हो simple तो यहाँ पर यह जो आप सोच रहे हैं कि सब कुछ खतम हो गया यह गलत है कुछ भी खतम नहीं हुआ आपका एक नजरिया बन चुका है problem की वज़े से चोथा point यहाँ पे निकल के आता है सबी प्रयास करके ठक गया हो तो इसका मैं आपको answer एक ही करना चाहूँगा कि अभी तक अभी तक प्रयास तक नहीं पहुंचे जिस से आपकी समस्या सौल होनी है देखो इस बात को दुबारा से समझो अच्छे से सभी प्रयास करके ठक गया हूँ सभी प्रयास करके ठक गया हूँ जैसे आपको लग रहा जीवन खतम हो गया यहां पर भी आप आपको ना जो धहरया है वो खो रहे हैं पेशन्स है वो खो रहे है कि बस अब तो खतम है सब कुछ ठक गया हूँ लेकिन नहीं अभी तक आप सही प्रयास तक नहीं पहुंचे उस प्रयास को आपने करना है उस प्रैक्टिस को अभी आपने करना बाकी है जिससे उस experiment को करना अभी बाकी है जिससे आपकी यह जो OCD की problem लिखा ना आपने OCD की problem वो ठीक होगी उस प्रयास तक अभी आप पहुंचे ही नहीं है क्योंकि दोस्तों जीवन में हमें कई बार बार प्रियास करना होता है और उन प्रियासों से हमें सीख मिलती है हम सीखते हैं समझते हैं कि क्या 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 करने से हमें हल नहीं मिला क्या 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 करने से हमें इलाज नहीं मिला समाधान नहीं मिला और क्या बाकी है उसको हमें खोजना होता है उस तक पहुचना होता है और उसके लिए हमें एक धैर्या चाहिए हमारे अंदर पेशन्स को हमें डेवलप करना है इलाज खोजने से पहले हमें अपने पेशन्स के उपर भी काम करना है मैं इसके उपर भी आप लोगों को वीडिय को आप खतम कर सकते हैं जितना time उसमें लगना है जितना experiment होना है जितने प्रयास लगने हैं वो प्रयासों को करने के लिए आप सक्षम हो वो समय देने के लिए आप समय सक्षम हो आप टिक पाएं, आप ठहर पाएं आप स्थिर हो पाएं उस एक जगह पे जो आपको ठीक करेगी जो आपकी जीवन से समस्या को ठीक करेगी तो दोस्तों मैं आपको सीधा और सिंपल शब्दों में कहना चाहता हूँ कि अगर आप भी किसी भी तरीके से समस्या में है OCD, depression, anxiety, fear phobia में तो आप हमारे साथ संपर्क कर सकते हैं ओनलाइन काउंसलिंग कर सकते हैं वन टो वन मेरे से बात कर सकते हैं और अपनी समस्या का आप इलाज कर सकते हैं तो हमारे साथ तक कैसे आप जुड़ सकते हैं उसके लिए स्क्रीन पर दिये गए नंबरों के उपर आप कॉल करें, बात करें और अपनी समस्या का आप इलाज करें आज का वीडियो आपको कैसा लगा? कमेंट बॉक्स में जरूर बेजें आप अपनी पूरी डिटेल में कमेंट लिखेंगे, तो उसके उपर में आपको एक वीडियो भी बना करके दूँगा धन्यावाद, तैंक्यू, शुक्रिया